Aaj main aap sabhi ke sath bachchon ki favourite मुंह में पानी ला देने वाली hakka noodles ki recipe share करने जा रही हूँ। बनाना जितना आसान है, खाने में उतनी ही testy लगती है, वो भी कम सामान में बना करके तैयार करेंगे, बिना सब्जी के ही, बिल्कुल नए तरीके से बनाएंगे। इसके आगे ठेले वाले noodles भी पड़ जाएंगे फीके। Welcome back to anshu ka pakwan. तो मैंने यहाँ पे ले लिया है veg hakka noodles, just soak noodles मैंने लिया है। तो जितने भी आपको बनाने हो उतनी क्वांटिटी में आप noodles ले लीजिएगा और इस testy सी recipe को ज़रूर बनाइएगा। इस noodles को जब आप एक बार बनाइएगा तो शायद हर बार इसी तरह से बना करके खाइएगा। तो हमने एक पैन में रख लिया था पानी को गर्म होने के लिए, और पानी जब गर्म हो जाए तो उसमें हमें डाल लेना है नमक। फिर मैंने यहाँ पे घी का इस्तेमाल किया है। तो oil डाल के तो सभी स्टीम करते हैं फ्रेंड्स, एक बार आप घी डाल करके स्टीम करके देखिएगा noodles को, बहुत ही मस्त noodles अच्छे से स्टीम हो जाएगा। तो चलिए अब पानी मेरा गर्म हो चुका है, अब मैं इसमें noodles को डाल दी हूँ और यहाँ पे गैस को हमें कर लेना है ऑफ। गैस को ऑफ करके हमें इसे कवर कर देना है और दो से तीन मिनट के लिए एज it is ही हमें इसे छोड़ देना है। इस बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे गैस को ऑफ कर रखा है। तो चलिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, अब ढक्कन हटाकर मैं आपको दिखा देती हूँ noodles हमारे स्टीम हुए या नहीं। तो चलिए इस तरह से हमें चेक कर लेना है। तो कोई भी noodles जब हम बॉईल करते हैं ना फ्रेंड्स, तो उसे हमें पूरा बॉईल नहीं करना होता है, बस अस्सी परसेंट हमें उसे बॉईल करना होता है। तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं। तो बिल्कुल इस तरह से ये हमारे स्टीम हो चुके हैं, बिल्कुल अस्सी परसेंट। तो चलिए अब मैं इसके पानी को निकाल लूँगी। तो जब तक मैं इसे साइड में रख देती हूँ, इसके पानी को निकाल लेना है और ठंडे पानी से वॉश कर लेना है। मैंने यहाँ पे दो टमाटर ले लिए हैं, पके हुए टमाटर ले लेना है, Tomato. तो दो बड़े साइज़ का मैंने Tomato ले लिया है और इसे बिल्कुल इसी तरह से हमें इसमें कट लगाना है। देखिए जैसे मैं अभी आपको अपनी वीडियो में दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, बिल्कुल उसी तरह से बनाइएगा। ज़बरदस्त वाली recipe को फटाफट बनाइए और testy testy recipe को एंजॉय कीजिए सैटरडे स्पेशल में। तो हमें पैन में रख देना है फिर से पानी, उसमें हमें डाल देना है टमाटर को। तो मैं टमाटर को डाल करके और इसे कवर कर दूंगी और कवर करके हमें इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसे स्टीम कर लूँगी। तो चलिए मैं टमाटर को भी स्टीम कर ली हूँ, दो से तीन मिनट हो चुके हैं। ढक्कन हटाकर हमें देख लेना है। देखिए बिल्कुल इस तरह से जब आप ढक्कन हटाइएगा तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे टमाटर के जो स्किन है ना वो बिल्कुल ही हट गए हैं। तो टमाटर हमारा अच्छे से स्टीम हो चुका है। हमें यहाँ पे गैस को ऑफ करके और इस टमाटर को कर लेना है ठंडा, पानी निकाल करके इसे अच्छी तरह से पहले ठंडा होने देना है। तो चलिए जब हमारा टमाटर ठंडा हो जाएगा, देखिए बिल्कुल इस तरह से ठंडा हो जाएगा जब, तब हमें इसके स्किन को हटा लेने हैं। बिल्कुल इस तरह से आसानी से इसके स्किन हट जाते हैं। इस तरह से एक बार ये नए तरीके से नूडल ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स, यकीन मानिए आपके बच्चों को भी पसंद आएगा और आपको तो बनाते बनाते तक ही मुंह में पानी आने लगेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे स्किन को हटा दी हूँ टमाटर के और इसके बैक पार्ट्स को भी कट करके हटाकर और इसे इस तरह से कट कर लिया है। बस रफली हमें इसे कट करना है और उसके बाद हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। तो चलिए टमाटर को मैंने कट कर लिया है। अब मैं एक ग्राइंडिंग जार का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे टमाटर को डाल करके, टमाटर जब अच्छे से ठंडा हो तभी ग्राइंड कीजिएगा, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसमें हमें डाल लेना है पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, जिसे मैंने चॉप कर लिया है। लहसुन का टेस्ट गजब वाला आता है, तो आप लहसुन ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा इस Tomato noodles की recipe में। तो चलिए हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। यहाँ पे पानी वगैरह का हमें बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना। तो मैं यहाँ पे ग्राइंड करके ले आई हूँ टमाटर को। देखिए बिल्कुल मस्त ये प्यूरी हमारी बन चुकी है टमाटर की। तो एक पैन हमें रख लेना है गैस पे गर्म होने के लिए, उसमें हमें डाल लेना है oil. तो मैं यहाँ पे वन टेबल स्पून oil का इस्तेमाल की हूँ। इस तरह से रोटेट कर दीजिए और oil को अच्छे से बढ़िया वाला गर्म होने दीजिए। अब हमें यहाँ पे डाल लेना है onion. एक छोटी साइज़ का मैंने प्याज को चॉप कर लिया है। बारीक बारीक प्याज डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आपका मन हो तो प्याज डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ पे कोई भी वेजेस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे डाल लिया है Tomato की प्यूरी को। तो मैं टमाटर वाला बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे कोई भी सब्जी का इस्तेमाल नहीं किया है। स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ी सी मैं यहाँ पे रेड चिली पाउडर भी डाल ले रही हूँ। और इसे डालने के बाद हमें कर लेना है बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स। तो हमें यहाँ पे ज़्यादा देर भुनाई नहीं करनी है क्योंकि टमाटर भी हमारे पके हुए ही हैं, स्टीम किया हुआ टमाटर है हमें। तो अब मैं यहाँ पे डाल ले रही हूँ soya sauce. One table spoon मैं यहाँ पे soya sauce डाल रही हूँ और वन टेबल स्पून मैं यहाँ पे tomato ketchup का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसे डालकर हमें कर लेना है अच्छी तरह से मिक्स। तो मैंने यहाँ पे विनेगर का इस्तेमाल नहीं किया है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा क्योंकि हमने यहाँ पे Tomato का इस्तेमाल किया है। तो जब Tomato का इस्तेमाल करते हैं तो हमें यहाँ पे विनेगर की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि टमाटर खुद में ही वो खटास लाती है। तो देखिए अच्छी तरह से टमाटर भी हमारे पक चुके हैं। अब मैं इसमें डाल लेती हूँ noodles. बिल्कुल इस तरह से बॉइल्ड किए हुए noodles को मैंने ठंडे पानी में डाल करके अच्छी तरह से वॉश करके और इसे छान लिया है। और इस तरह से noodles को डालिए, फ्लेम को मीडियम रखिए और फटाफट से आप दोनों हाथों से अच्छी तरह से इसे फॉक की सहायता से मिक्स कर लीजिए। देखिए कितना मस्त इसका कलर आया है, देखने में जितनी ही ये खूबसूरत लग रही है ना फ्रेंड्स, खाने में उतनी ही testy लगेगी। तो देखिए मैं भी आपको एक बार उठा करके भी दिखा दे रही हूँ। देखिए क्या सुंदर सा हमारा ये tomato noodles बन करके तैयार हो चुका है। तो चलिए अब सर्व करने की बारी आती है। तो हमें एक प्लेट ले लेना है, उसमें सर्व कर लेना है। बच्चे तो रुक ही नहीं पाएंगे, अगर इस तरह से आप बनाएंगे तो आपके बच्चे तो रोज़ दिन डिमांड करेंगे कि मम्मा इस बार veg noodles मत बनाना, tomato noodles ही बनाना। बिल्कुल इसी तरह से बनाइएगा, धनिया और ग्रीन चिली से इसे गार्निश कर लीजिएगा। देखिए मस्त हमारा tomato noodles बन करके तैयार हो चुका है। बनाते बनाते तक ही मेरे मुंह में पानी आ चुका है फ्रेंड्स। तो मेरा तो मन कर रहा है मैं खा करके ही देख लूँ। तो चलिए मैं आप सभी को खा करके बताती हूँ कि इसका टेस्ट कैसा आया है। देखिए बिल्कुल इस तरह से मैं उठा ली हूँ और अब मैं इसे खा लूँगी। मस्त ज़बरदस्त वाला इस tomato noodles का टेस्ट है, बहुत बहुत ही testy. ये हमारी tomato noodles बन करके तैयार हो चुकी है। इस noodles के आगे आपके ठेले वाले noodles बिल्कुल ही फीके पड़ जाएंगे। तो कैसी लगी आप सभी को मेरी recipe, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर भी कीजिएगा फ्रेंड्स। अगर मेरी recipe अच्छी लगती हो तो मुझे support करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी kijiega। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.